हेलो स्टूडेंट्स, अब तक हम इस प्लेलिस्ट में सात क्वेश्चन कवर कर चुके हैं। तो जिन लोगों ने सात क्वेश्चनों को नहीं देखा है, डायरेक्ट इस वीडियो पर आए हैं, तो सबसे पहले वो चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लें। Python प्रोग्रामिंग क्वेश्चन के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी और उनको देखने के बाद इस क्वेश्चन को आप देखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आएगा। और जो लोग रेगुलरली मेरे वीडियोस को देख रहे हैं वो इस वीडियोस को देखें। तो इसमें क्या है, हम सबसे पहले क्या करने वाले हैं कि हम इसमें आज जो प्रोग्राम बनाने वाले हैं वो हम GCD का बनाने वाले हैं। GCD यानी ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र, यानी कि अगर हमारे पास दो या दो से ज़्यादा संख्याएँ हैं तो उनको डिवाइड करने वाली हम सबसे बड़ी संख्या निकालना चाहते हैं। जैसे कि हमारे पास दो संख्याएँ हैं सिक्सटी और फोर्टी एट, तो अगर हम सिक्सटी और फोर्टी एट को डिवाइड करने वाली संख्याएँ देखें जो दोनों को डिवाइड कर रही हों, तो उनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है हमारे पास, ट्वेल्व। तो ये हम फाइंड करेंगे इस Python के प्रोग्राम की मदद से। तो वो हमें कैसे करना है आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। और ये चीज़ हम दो तरीके से करेंगे, रिकर्सन का यूज़ करके भी करेंगे और लूप का यूज़ करके भी करेंगे। तो यहाँ पर हम दोनों तरीके से इस प्रोग्राम को देखने वाले हैं। तो write a program to find G C D, ठीक है। तो GCD को फाइंड करने के लिए हम इसमें प्रोग्राम देखने वाले हैं। तो हम सबसे पहले यूजिंग लूप इस प्रोग्राम को देखेंगे। तो लूप के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, हम जिन नंबर्स का कॉमन डिवाइज़र फाइंड करना चाहते हैं सबसे पहले वो नंबर लिखेंगे। तो हमने एन वन लिख दिया सिक्सटी और एन, एन टू लिख दिया, जो मैंने अभी एग्जांपल लिया उसके लिए ही मैं आपको करके दिखाता हूँ। एन टू लिख दिया मैंने फोर्टी एट। तो अब हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें सबसे पहले लूप चलाना होगा। लूप हमारा चलने के लिए हम यहाँ पे लिख देते हैं loop is equal to true, ठीक है। तो हम यही कंडीशन में यूज़ करेंगे वाइल लूप, यानी कि जब तक ट्रू रहेगा तब तक हमें काम करना है। उसमें हमें करना क्या है, अगर एन वन और एन टू दोनों इक्वल हैं तो हमें क्या प्रिंट कर देना है, दोनों इक्वल होंगे तो उनका जो कॉमन डिवाइज़र होगा वही हो जाएगा। अगर जैसे दोनों सिक्सटी सिक्सटी हों तो उनका कॉमन डिवाइज़र क्या होगा, सिक्सटी होगा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर प्रिंट कर देना है कि जो है आपका ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र क्या है, सिक्सटी है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे GCD और डैश करके यहाँ पर हम लिखेंगे एन वन, ठीक है। तो इस तरीके से हम प्रिंट कर देंगे। अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर क्या हो सकता है कि एन वन बड़ा हो सकता है एन टू से, एक कंडीशन ये हो सकती है। और उसमें हमें क्या करना होगा कि हम एन वन को क्या करेंगे, अपडेट कर देंगे minus equals to N two करके, यानी एन वन में से एन टू को माइनस करके फिर एन वन में स्टोर कर देंगे। यानी कि सिक्सटी में से फोर्टी एट माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, ट्वेल्व बचेगा। तो वही हमारा ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र होगा और हमें अपना मिल जाएगा। अगर दूसरा केस होता है कि एन टू ग्रेटर देन है एन वन से, तब हमें क्या करना है, तब हमें बस उल्टा कर देना है, एन टू में से माइनस कर देना है एन वन को, ठीक है। तो इस तरीके से हम GCD निकाल सकते हैं। और अब हम इसको चेक करेंगे कि क्या इसका जो आंसर है वो क्या आता है, ट्वेल्व आता है या नहीं। तो हमने जैसे ही इसको चेक किया तो यहाँ पर ये ट्वेल्व आ रहा है और इसमें जो है ये लूप हमारा चलता ही जा रहा है। और हमें क्या करना है उस केस में लूप को फॉल्स करके रोकना भी होगा, तो हमने ये नहीं रोका है, तो हम उसके लिए क्या करते हैं, इस प्रोग्राम में लूप फॉल्स को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने लिख दिया लूप इक्वल्स टू फॉल्स, ठीक है। तो इतना लिखने के बाद जब हम इसको रन करेंगे तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, एक ही आंसर आएगा जो कि हमारा होगा ट्वेल्व। तो ये तो एक तरीका हो गया कि हम लूप का यूज़ करके कैसे इस प्रोग्राम को बनाएंगे। अगर हम यहाँ पर देखें ट्वेंटी फोर और फोर्टी एट में तो उनका GCD क्या होगा, तो यहाँ पर हम देखेंगे तो ट्वेंटी फोर हमारा आ रहा है। तो इस तरीके से जो है हम देख सकते हैं कि एक GCD को लूप के थ्रू हम कैसे निकालेंगे। अगर हम अब इसमें देखना चाहते हैं कि हमें रिकर्सन का यूज़ करके कैसे GCD find करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर फंक्शन का यूज़ करके हम बना सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे यूजिंग रिकर्सन। तो यूजिंग रिकर्सन हम एक फ़ंक्शन डिफाइन करेंगे GCD के नाम से ही, और उसमें हमें दो नंबर लेने होंगे ए कॉमा बी। उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, अगर बी ज़ीरो है तो हमें क्या कर देना है, उनका जो GCD है वो रिटर्न कर देना है ए, ठीक है, यानी कि ए रिटर्न हो जाएगा। इसके बाद एल्स, एल्स हमें रिटर्न करना है बी कॉमा ए को डिवाइड कर देंगे बी से, और तब हमें वो रिटर्न करना है। तो यानी कि हम इसमें अपडेट जो करेंगे, ए की जगह पे बी को ला देंगे और फिर जो बी की जगह पर है उसको हम ए से डिवाइड करके जो रिमाइंडर बचेगा उसको लेके आएंगे। तो ये काम हमें करते चलना है जब तक हमें आउटपुट ना मिले। इसके बाद हम यहाँ पर करेंगे प्रिंट। जैसे ही हम इस फंक्शन से बाहर आएंगे तो हम यहाँ पर फंक्शन को कॉल कर देंगे गिवन नंबर्स के लिए। जैसे मैं अभी सिक्सटी और फोर्टी एट के लिए ही कॉल करता हूँ, यहाँ पर एंटर करता हूँ, तो यहाँ पर हमारा जो है कॉल होके हमारा जो आउटपुट है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमें ये फंक्शन की मदद से बना लेना। जैसे अगर मैं यहाँ पे दोबारा ट्वेंटी फोर और फोर्टी एट के लिए करके दिखाऊँ तो यहाँ पर ट्वेंटी फोर ही आएगा। और अगर मैं यहाँ पर ट्वेल्व, फिफ्टीन और सिक्सटी के लिए दिखाऊं तो यहाँ पर भी हमारा जो है सिक्सटी, तो यहाँ पर हमारा क्या आएगा, फिफ्टीन आ जाएगा। ठीक है, तो ये जो दोनों तरीके से मैंने आपको GCD का प्रोग्राम समझा दिया है, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thanks for watching this video.